हर हर महादेव। तो मैं आपके लिए महाशिवरात्रि के पावन उपलक्ष्य पर लेके आई हूँ ये पावर मिल्क, जो कि है carrot milk. आप इसे किसी भी गाजर से बना सकते हैं। मैंने इसे बनाया है काली गाजर से, तो आप दूसरी रेड गाजर से भी बना सकते हैं। एक गाजर को मैंने काट के डाल लिया मिक्सर जार में। आप इसे कद्दूकस भी कर सकते हो। पाँच से सात काजू, दस पंद्रह बादाम और सीड्स को मैंने तीन चार घंटे के लिए भिगा दिया था। आप ओवरनाइट सोक करके रख दीजिए और फिर देखिए छील लीजिए इसको। और इधर मैंने पाँच से सात खजूर है ना, वो भी भिगा के रखी हुई थी, ये भी तीन चार घंटे से भीगी हुई हैं। इनको डाल लीजिए। चाहे आप चीनी भी यूज़ कर सकते हैं, आप ज़रूरी नहीं है कि ये डालें। मैंने चीनी भी यूज़ की थी, बट थोड़ा सा मीठा ज़्यादा हो जाता है इस तरीके से तरीके से। आप चाहें तो खजूर को अवॉइड कर सकते हैं, बट हाँ, अगर आपने फास्ट रखा हुआ है तो बहुत एनर्जी देती हैं ये चीज़ें। तो इन सारी चीज़ों को छील लीजिए। आप एक और तरीका है, गाजर कद्दूकस करके उसे पहले कुक कर सकते हैं। तो ये देखिए, इसको हल्का सा पानी डाल के आप चीनी डाल के भी साथ में पीस सकते हैं। इधर दूध चढ़ा दिया है मैंने, लगभग दो बड़े गिलास दूध के, एक इलायची क्रश करके डाल दी है। फुल क्रीम मिल्क लीजिए, बहुत मज़ा आता है। बस अब ये ड्राई फ्रूट्स और गाजर का सारा मिक्सचर डाल के हम इसको थोड़ी देर के लिए कुक कर देंगे। आप चाहें तो आप खजूर को बाद में भी डाल सकते हैं या फिर आप मीठा बाद में डाल सकते हैं। ये कुक हो गया है, काफ़ी गाढ़ा हो गया है, तो मैं यहाँ पे चीनी डाल रही हूँ और बस इसको मिक्स कर लीजिए और गर्मा गर्म इसको परोसिए। बहुत ही क्रीमी टेक्सचर का बना था, ज़रूर ट्राई करिएगा। तो कैसी लगी आपको मेरी ये बिल्कुल न्यू रेसिपी, जो कि आपको यूट्यूब पे बिल्कुल नहीं मिलेगी, लाल गाजर से मिलेगी बट काली गाजर से नहीं मिलेगी। ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे ज़रूर लिखेगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। Thank you so much for watching, stay blessed.